सभी दोस्तों का welcome एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, इस समय देखिए मैं अपने गांव में खड़ा हूं और ये सामने जो आप देख रहे हैं ये गांव के स्कूल हैं। तो आप देख सकते हैं गांव के स्कूल कैसे होते हैं। तो देखिए इधर है आंगनवाड़ी। तो ये सामने जो आप देख रहे हैं ये आंगनवाड़ी है और यहाँ नल लगा हुआ है सरकारी, जो कि पानी के काम आता है। अभी पता नहीं ये चलता है या नहीं चलता, ये नहीं पता। और ये स्कूल है। तो देखिए इस पे लिखा हुआ है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और कुछ यहाँ लिखा है जल ही जीवन है, और कुछ वृक्षों के बारे में, स्वच्छ भारत के बारे में लिखा हुआ है। और उधर स्कूल है, वो देख सकते हैं। तो छोटा जब था तब भी ऐसे स्कूल थे और आज आया हूँ तो भी ऐसे ही है। ये दो चीज़ और एक ये ये नए लग रहे हैं मेरे को, और वो तो बहुत पुराना है, वो पुराना है और ये नए बने हुए हैं। तो यहाँ पे जो खाना है वो यहीं बनता है बच्चों के लिए। तो आज संडे का दिन है तो आज छुट्टी है। और अब मैं जा रहा हूँ दिल्ली। बहुत घूम लिया हमने, गांव घूम लिया है, बहुत वीडियो हमने यहाँ की बनाई है। तो अब है कि दिल्ली जाऊंगा, फिर यहाँ पे अभी इंटरनेट नहीं मिल पाता है तो मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। और जैसे ही मैं दिल्ली जाऊँगा तो वहाँ हमें इंटरनेट मिलेगा तो मैं एक एक करके वीडियो अपलोड करूँगा। कई पार्ट में वीडियो आएगी, क्योंकि मैंने सात दिन यहाँ रहा हूँ तो सात दिन में मैंने काफ़ी वीडियो बनाई है यहाँ की, जगह जगह गया हूँ। गांव का नज़ारा बहुत खूबसूरत होता है। तो स्कूल के सामने ये देखिए गेहूं और ये देखिए सरसों है, फ्लावरिंग पे अभी सरसों आई हुई है। और उधर भी देखिए गेहूं है। मतलब यहाँ ज़्यादातर गांव में पता ही है खेती होती है, तो चारों तरफ इस समय खेती खेती है। तो चलते हैं उधर, देखते हैं उधर क्या चीज़ है। तो ये नलका है, यहाँ बच्चे पानी पीते हैं। तो हाँ, ये नलका चलता है, इसको चला के देखते हैं। हाँ, तो ये नलका चलता है। मुझे लग रहा था ये नलका चलता नहीं, पर चलता है। बच्चे अच्छे पानी जो पीते हैं यहीं से पीते हैं। और गांव का जो पानी होता है बहुत सही होता है। इधर ये कंडे, ये कंडे बनाए जा रहे हैं। चलते हैं उधर खेतों के तरफ।
ऐसा देश है मेरा, ओ ऐसा। ये स्कूल के पीछे के साइड आए हुए हैं हम। तो ये स्कूल का पीछे के साइड है मैं। और स्कूल के पीछे भी देखिए, खेती हो रखी है। इधर देखिए सरसों है। तो मैं आपको जूमिंग करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं। फ्ला, फ्लावरिंग पे सरसों है और इसके बाद इसमें फली बनती हैं, जिसमें छोटे छोटे दाने होते हैं और फिर उसको कोल्हू में डाल के पिसाई होती है, फिर उससे सरसों का तेल निकलता है। और इधर गेहूँ है तो ये गेहूँ एक महीने बाद कटने वाले हैं। एक महीने बाद गेहूँ कट जाते हैं ना? तो एक महीने बाद ये गेहूँ कटेंगे। और सामने देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये है आम का पेड़। तो अभी इस पे आम नहीं लगे हैं, अभी इस पे फ्लावरिंग इस पे भी हो रही है और तीन से चार महीने बाद इस पे आम पूरे पेड़ पे लदे हुए रहेंगे। तो यहाँ एक पेड़ नहीं, गांव में कई पेड़ आपको आम के मिल जाते हैं। दिखाता हूँ मैं आपको, उस तरफ कई पेड़ हैं और ये किसी चीज़ के पेड़ हैं। इस समय पतझड़ का टाइम है तो इन पे पत्ते नहीं हैं और धीरे धीरे इस पे बसंत ऋतु में जो है नए पत्ते आ जाएंगे। तो ये है कुछ नज़ारा। तो अब चलते हैं स्कूल के आगे के हिस्से। ये देखिए स्कूल के पीछे का हिस्से खिड़कियां बनी हुई हैं जो कि हवा के लिए है, ताकि हवा अच्छी खासी यहाँ आए। तो गांव के नज़ारे कुछ ऐसे ही होते हैं। और ये जो कंडे देख रहे हैं, ये आग जलाने के काम आते हैं, जैसे खाना वगैरह पकाना हो। तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर subscribe ज़रूर करें। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी आपको एक नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए। और ये देखिए, ये स्कूल के आगे मैदान है, हो सकता है यहाँ प्रार्थना वगैरह होती हो। तो दोस्तों आपको स्कूल कैसा देख के अच्छा लगा होगा उम्मीद करता हूँ। तो जल्दी फिर एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखिए।